दोस्तों, अगर भाव को और उसके भावात् भावाम वाले भाव को, मतलब दोनों का उपयोग अगर किया जाए तो जो आपका फलित है, आपकी जो प्रेडिक्शन है वो ज़्यादा अच्छी रहती है। अगर भाव और उसका भावात् भावाम भाव दोनों अच्छे हैं तो भाव का फल निश्चित रूप से अच्छा होता है। यदि भावात् भावाम भाव कमज़ोर है तो शुभता में कमी आ जाती है। इसी तरह अगर भाव आपको अशुभ नज़र आ रहा है लेकिन उसका भावात् भावाम भाव में शुभता है तो भाव की अशुभता में भी कमी आएगी। जैसे अगर मान लीजिए कि पंचम भाव आपका मजबूत नज़र आ रहा है तो आपका शिक्षा पक्ष अच्छा रहने का संकेत मिलता है, लेकिन अगर पंचम का भावात् भावाम नवम भाव मजबूत नहीं है तो आपको शिक्षा में रुकावट आ सकती है तब भी। और अगर साथ में नवम भाव भी मजबूत है तो उच्च शिक्षा के संकेत मिलते हैं, तब एक मतलब चीज़ सर्टिफाई हो जाती है कि शिक्षा का आपका पक्ष अच्छा रहेगा। इसी तरह अगर आपको किसी व्यक्ति के एफर्ट्स, मेहनत को अगर देखना है तो आप तीसरे भाव की शुभता को देखेंगे, लेकिन तीसरे से तीसरा पंचम भाव को देखना भी ज़रूरी है, क्योंकि पंचम भाव आपकी बुद्धि है, इंटेलिजेंस है। तो आपका साहस और पराक्रम बुद्धि अगर नहीं है तो सही दिशा में नहीं लग पाएगा, तब आपको सही रिजल्ट नहीं मिलेगा। अगर आपको किसी के जीवन का सुख देखना है, आराम देखना है, कंफर्ट लेवल देखना है तो आप चौथे भाव को देखेंगे, लेकिन चौथे से चौथा सातवां भाव भी देखना ज़रूरी हो जाता है। अगर आपके सातवें भाव में अशुभ ग्रह बैठे हुए हैं, पापी ग्रह बैठे हुए हैं, तो शादी के बाद ज़रूर आपका जो मानसिक शांति है, सुख चैन का जो लेवल है वो कम हो जाएगा। इसी तरह सभी चीज़ों के लिए भाव के साथ साथ भावात् भावाम वाले जो भाव है, भावात् भावाम वाला भाव, उस पर भी विचार जरूर करना चाहिए। <clears throat> इसके अलावा जीवन के विभिन्न पहलुओं, एस्पेक्ट्स को भावात् भावाम से देखा जाता है। भावात् भावाम से आप जान सकते हैं कि आप ही की कुंडली से आपके भाई बहन का जीवन कैसा रहेगा, आपके जीवन साथी का जीवन कैसा रहेगा, आपके माता पिता का जीवन कैसा रहेगा, ये आप अपनी कुंडली से भावात् भावाम से जान सकते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि चौथा भाव होता है आपकी माता का। अगर आप माता के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं तो आप चौथे भाव को लगन मान लीजिए और फिर उससे अगर आप देखेंगे तो माता के जीवन के बारे में जान सकते हैं। मान लीजिए कि वृष लगन की आपकी कुंडली है, दो नंबर लिखा हुआ है आपके पहले भाव में, तो आपके चौथे भाव में पाँच नंबर लिखा होगा, सिंह राशि होगी। तो अगर आप सिंह राशि को लगन बना लेते हैं और जो भी ग्रह जिस राशि में है उनको आप वहीं पर रहने देते हैं, तो सिंह लगन की कुंडली बनाकर आप अपनी माता के जीवन के बारे में जान सकते हैं।
दोस्तों, तीसरा भाव होता है आपके छोटे भाई बहन का। इसी तरह चौथे भाव माता का है, तो चौथे से तीसरा यानी कि छठा भाव, आपकी कुंडली का छठा भाव आपकी माता के छोटे भाई बहनों का हुआ, इसलिए मामा मौसी का विचार छठे भाव से किया जाता है। आपकी कुंडली का जो पहला भाव है वो चौथे भाव से दसवां भाव होता है, इसलिए आपकी कुंडली के पहले भाव से आपकी माता के कैरियर, उनका पद, उनकी प्रसिद्धि के बारे में जान सकते हैं। आपकी कुंडली का जो दूसरा भाव है <clears throat> वो चौथे भाव से ग्यारहवां होता है, तो आपकी माता के लाभ, इनकमिंग वेल्थ, इन सब के बारे में, आपकी माता का व्यावसायिक नेटवर्क सर्कल, इन सब चीज़ों के बारे में आपका दूसरा भाव बता सकता है। <clears throat> दूसरा भाव चौथे भाव से ग्यारहवां भाव होता है। इसी तरह चौथे से जो चौथा भाव है यानी कि सातवां भाव, वो माता की माता का है, यानी कि नानी का, ग्रैंड मदर, उनका विचार सातवें भाव से किया जाता है। जो पंचम भाव होता है वो चौथे भाव से दूसरा भाव है, तो आपकी माता की जो सेविंग्स हैं, आपकी माता का जो धन की बचत है, वेल्थ एक्युमुलेशन है, वो आपकी कुंडली के पंचम भाव से देखा जाता है। नौवां भाव चौथे भाव से छठा भाव होता है, इसलिए आपकी कुंडली का नवम भाव आपकी माता के रोग, ऋण, शत्रुओं, उनकी जीवन की रुकावटें, उनके रोज़मर्रा के संघर्ष, इसके बारे में जानकारी दे सकता है। इसी तरह जो आपकी कुंडली का ग्यारहवां भाव होता है वो चौथे भाव से अष्टम भाव होता है, एट्थ फ्रॉम फोर्थ। तो जो आपकी माता के जीवन की जो ट्रांसफॉर्मेशंस हैं, अचानक होने वाली घटनाएं हैं, आपकी माता का गूढ़ विद्या में जो इंटरेस्ट है, अकल्टिज्म, मिस्टिसिज्म में, इसके अलावा आपकी माता की आयु और स्वास्थ्य है, इसका विचार आपके ग्यारहवें भाव से, आपकी कुंडली के ग्यारहवें भाव से किया जा सकता है। इसी तरह कुंडली के दसवें भाव से, आपकी कुंडली के दसवें भाव से पिता का विचार किया जाता है। बहुत से विद्वान पिता का विचार नवम भाव से भी करते हैं, लेकिन मेरा मानना है कि नवम भाव से पिता व पिता तुल्य लोगों और गुरुओं की गुरुओं के मार्गदर्शन का होता है, उनकी शिक्षा का होता है। तो टीचिंग्स ऑफ फादर, कैसी गाइडेंस आपको पिता से मिलेगी, ये आपका नवम भाव बताएगा। लेकिन पिता का सुख दुख, पिता के साथ आपके संबंध, ये दसवें भाव से ही देखना चाहिए। तो आप अपनी कुंडली के दसवें भाव में जो राशि है उसको लगन बनाकर, बाकी घरों की जो स्थिति है वो वैसे ही रखकर आप दसवें भाव को लगन बनाकर अपने पिता के जीवन के बारे में जान सकते हैं। जैसे अगर वृष लगन की कुंडली है तो दसवें भाव में कुंभ राशि आ जाएगी, तो कुंभ राशि को लगन बनाकर, दसवें भाव को लगन बनाकर आप अपने पिता के जीवन के बारे में जान सकते हैं। इसी तरह पंचम भाव आपके बच्चों का होता है, तो पंचम से पंचम यानी कि फिफ्थ फ्रॉम फिफ्थ, नवम भाव पंचम का भावत भावम है, तो नवम भाव होता है संतान से संतान का।
मतलब पोते पोती का, आपके जो ग्रैंड चिल्ड्रन हैं वो आप नवम भाव से देख सकते हैं। सातवां भाव होता है आपके जीवन साथी का, तो सातवें भाव से जो चौथा भाव है, फोर्थ फ्रॉम सेवन्थ, वो टेंथ हाउस होता है। तो आपके जीवन साथी की मदर यानी कि आपकी सास, मदर इन लॉ का विचार दसवें भाव से किया जा सकता है। इसी तरह जो आपकी कुंडली का चौथा भाव है वो सातवें से दसवां भाव होता है। Tenth from seventh is fourth house. तो जो फादर इन लॉ है उनका विचार चौथे भाव से हो सकता है। तो जो मदर इन लॉ का आपका स्वभाव है, उनका जो विचार है वो आपकी कुंडली का दसवां भाव और फादर इन लॉ का विचार आपकी कुंडली के चौथे भाव से किया जा सकता है। अब दोस्तों मान लीजिए कि आपके दो छोटे भाई हैं, तो छोटे भाई के लिए तीसरा भाव देखा जाता है, तो तीसरे भाव को लगन बनाया जाएगा। लेकिन दोनों छोटे भाइयों के लिए एक ही लगन बनाना उचित नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि दोनों छोटे भाइयों का जीवन एक जैसा रहेगा, उनका जो करियर है, उनके पिता से जो संबंध हैं वो एक जैसे होंगे। हो सकता है कि जो पहला छोटा भाई है उसका करियर बहुत अच्छा हो, दूसरे छोटे भाई का करियर अच्छा ना हो। पहले छोटे भाई का जो पिता के साथ संबंध है उसमें वैचारिक मतभेद हो, दूसरे भाई के पिता के साथ संबंध बहुत अच्छे हो सकते हैं। तो इस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए हम इस तब भी भावात् भावाम का ही इस्तेमाल करेंगे। तो जो आपका पहला छोटा भाई होगा, फर्स्ट यंगर सिबलिंग, उसके लिए आप अपने तीसरे भाव को लगन बनाइए, और जो आपके पहले छोटे भाई से भी छोटा भाई है, मतलब आपका सेकंड यंगर सिबलिंग है, उसके लिए आप पंचम भाव को लगन बनाइए, क्योंकि आपके पहले छोटे भाई का जो छोटा भाई होगा वो तीसरे से तीसरा होगा, थर्ड फ्रॉम थर्ड, वो पंचम भाव होता है। मान लीजिए आपका मेष लगन है, तो आपके तीसरे भाव में मिथुन राशि आई, तो जो फर्स्ट यंगर सिबलिंग है जस्ट आपसे छोटा, उसके लिए मिथुन लगन बनाइए, तीसरे भाव को लगन बनाइए। और जो उससे भी छोटा है, दूसरे नंबर का जो छोटा भाई है, उसके लिए आप पंचम भाव को लगन बनाइए, सिंह लगन बनाइए। इस तरीके से आप दोनों का जीवन अलग-अलग देख सकते हैं। इसी तरह अगर आपके दो बच्चे हैं तो दोनों बच्चों का जो जीवन है वो भी पंचम भाव से नहीं देखा जा सकता, दोनों का जो जीवन है वो अलग-अलग हो सकता है। तो आपका जो फर्स्ट चाइल्ड है उसके लिए पंचम भाव को आप लगन बनाइए, उसको असेंडेंट बनाइए, और पंचम से थर्ड, पंचम से तीसरा, सातवां भाव, उसके लिए आप अपने दूसरे बच्चे को, दूसरे बच्चे का लगन बनाइए अपने सातवें भाव को, क्योंकि वो पंचम से तीसरा है, आपके बच्चे का छोटा भाई सातवें भाव से देखा जाएगा। तो पहले बच्चे के लिए पंचम भाव को लगन बनाएंगे और दूसरे बच्चे के लिए सप्तम भाव को लगन बनाएंगे। इस तरह दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो आपका सेकंड यंगर सिबलिंग है, आपका जो दूसरे नंबर का भाई है और जो आपका पहले नंबर का बच्चा है, उनका जो जीवन का स्वरूप है, उनका जो लाइफ पैटर्न है, वो मिलता जुलता हो सकता है। इसी तरह दोस्तों आप जान सकते हैं कि आपकी कुंडली में कोई एक जो विशेष पर्टिकुलर दशा अंतर्दशा चल रही है उसका कितना विस्तृत फल हो सकता है। उदाहरण के लिए मान लीजिए कि नौवें घर में कोई ग्रह बैठा है, उसकी दशा चल रही है या अंतर्दशा चल रही है, या नौवें भाव के स्वामी की दशा अंतर अंतर्दशा चल रही है। Planet either sitting in the ninth house is operating in dasha और ninth house lord is operating in dasha, तो उस दशा में अगर वो प्लेनेट मजबूत है तो आपके भाग्य की वृद्धि होगी, आपको नाइन्थ हाउस का फल मिलेगा। लेकिन इसी दशा में आपके छोटे भाई की शादी भी हो सकती है, क्योंकि जो नौवां भाव है वो तीसरे से सातवां है। तो आपका जो फर्स्ट यंगर सिबलिंग है, पहला जो छोटा भाई या बहन है, उसके लिए वो सातवां भाव है जो कि आपका नौवां भाव है। तो उनकी व्यापारिक साझेदारियां, उनका वैवाहिक जीवन, ये आपके नौवें भाव से हम देख सकते हैं। इसी तरह जो आपका पहला बच्चा है उसकी एजुकेशन में ग्रोथ हो सकती है अगर नौवें भाव में बैठा हुआ ग्रह या नौवें भाव के स्वामी की आपके दशा चल रही है और वो मजबूत है, क्योंकि नौवां भाव पंचम से पंचम होता है, तो उसको शिक्षा में लाभ उस वक्त मिल सकता है। इसी तरह अगर आप देखेंगे तो नौवें भाव में अगर ग्रह ऑपरेटेड है या नौवें भाव का स्वामी ऑपरेट कर रहा है दशा में, तो आपकी माता की तबीयत खराब हो सकती है, क्योंकि जो नौवां भाव है वो चौथे घर से, जो कि आपकी माता का घर है, उससे छठा भाव होता है। तो आपके माता के रोग ऋण शत्रु ये नौवें भाव से देखे जाते हैं। इसी तरह जो आपके बड़े भाई बहन हैं वो ग्यारहवें भाव से देखे जाते हैं, और ग्यारहवें भाव से जो नौवां भाव है वो ग्यारहवां होता है, यानी कि आपके बड़े भाई बहन का जो लाभ है उस दशा में बढ़ सकता है, उनको प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल से बहुत लाभ हो सकता है। नौवें भाव में अगर मजबूत ग्रह की दशा चल रही है तो आपकी कुंडली के जो सेकंड हाउस है, आपका जो इनकम, आपकी जो सेविंग्स है, आपका जो धन है, उससे ये अष्टम भाव होता है, तो आपको सडन गेन हो सकता है, अचानक धन प्राप्ति हो सकती है नौवें भाव में बैठे हुए ग्रह या नौवें भाव के मालिक की दशा में, क्योंकि it is eighth from second. तो इस तरह दोस्तों भावात् भावम से आप फलित ज्योतिष में ये समझ सकते हैं कि भावत भावम का इस्तेमाल करके आप अपने फल का एक विस्तृत रूप दे सकते हैं, विस्तृत रूप देख सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। राम राम।